Welcome to Marvel future fight in India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि एक कम्युनिटी पोस्ट में मैंने एक पोस्ट बनाया हुआ है तीन सेकंड एगो, ठीक है। उस पोस्ट को यहाँ पर मैं अच्छी तरह से देख लो, अच्छी तरह से देख लो, पढ़ लो, समझ लो और वापस अगेन पढ़ लो, फिर ऐसे समझ लो। नहीं समझ में आया तो ठीक है, आधे घंटे का फ्रेश मार लो, कुछ रिलैक्स कर लो, उसके बाद में अगेन पढ़ो। पढ़ने के बाद में यहाँ पर जो क्वेश्चन के आंसर है वो अगर आंसर तुम अगर देते हो, अगर क्वेश्चन के आंसर अगर देते हो तो आगे जाके मैं ऐसे ही सेम क्वेश्चन पार्टिसिपेट तुमको करना पड़ेगा इसमें गिववे में। और गिववे कैसे करना है, क्या करना है, तो उसकी मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ थोड़ी बहुत। तो उसी के लिए एक टेस्टिंग वाला एक मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट में ट्राई किया है कि कितना लोगों का फीडबैक आता है, कितने लोगों का रिस्पांस आता है और कितने लोगों का सही से रिस्पांस आता है, कितने लोग उस, उस टेस्ट को आ, पास करने के लिए कैपेबल है, कितने लोगों का I Q level, I Q level थोड़ा ज़्यादा एडवांस लेवल का है। ये सब सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए मैंने एक छोटा सा पोस्ट बनाया है कम्युनिटी पोस्ट में। उसके अंदर में तुम्हें क्वेश्चन के आंसर देने हैं, जिसको जो क्वेश्चन का आंसर लगता है डिटेल में दे सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि डिटेल में देना है। जितनी ज़्यादा अच्छी डिटेलिंग में होंगी उतना ही ज़्यादा तुम्हारे यहाँ पर में जीतने के चांसेस होंगे। देखो ये सिर्फ एक स्टार्ट स्टार्टिंग है, अभी गिववे का मैं अनाउंसमेंट ऐसा कुछ नहीं करने वाला, बस एक उसको शुरुआत करने के लिए एक मेरे को डेमो करके देखना है कि यहाँ पर मैं लोगों का रिस्पॉन्स क्या आता है। तो यहाँ पर मैं तुम लोग क्या है, तुम लोग अपने पूरे दिल और जान खून पसीना एक करके लगा दो अपना पूरा जोर, और यहाँ पर मैं तुमको क्या है क्वेश्चन का आंसर देना है। दिमाग भी लगाना और जो तुम्हारा एक्सपीरियंस है, तुम जो तुम्हारा फीडबैक है, जो तुम्हारा गेम प्ले है, उस गेम प्ले के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर तुम्हें क्वेश्चन के आंसर देने हैं। जैसे यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ मैंने आर एम एन से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन किया हुआ है। तो आर एम एन को अगर तुमने टीयर फोर किया है, लेवल एटी किया हुआ है, या टीयर थ्री है, तो या टीयर टू है, समझ लो टीयर टू है, तो वो यूज़ करने में तुमको सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ होती है और कहाँ सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो, और आर एम एन को यूज़ करते समय किन प्रॉब्लम्स का तुम्हें फेस करना पड़ता है, या कौन से स्टेजेस में तुम्हें आर एम एन से खेलने में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है, ये सारी डिटेल्स तुमको कल शाम तक, आज से लेके संडे के शाम तक मुझे बतानी है। संडे के रात को यहाँ पर मैं इसका मैं फाइनल डिक्लेरेशन करूँगा और इसके ऊपर मैं जो एक वीडियो बनाऊंगा मैं डेडिकेटेड कि किस किस पर्सन ने किस किस तरीके का आंसर दिया है, उसके ऊपर मैं क्यू एन ए वीडियो तक बनाऊंगा और जिस जिस पर्सन के जो जो आंसर रहेंगे उसके ऊपर मैं अपना ओपिनियन भी दूंगा। तो एक वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन ज़रूर देना और इस क्वेश्चन का आंसर भी देना डिटेल में, ज़्यादा डिटेल में। आंसर जितने ज़्यादा डिटेल में होगा उतना ही मुझे ज़्यादा आपसे फीडबैक मिलेगा, आपसे ज़्यादा ओपिनियन मिलेगा, आपका जो नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है, वो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा। और उससे मैं आगे जो गिव पार्टिसिपेट करूँगा या जो जिस तरीके से मैं क्वेश्चन आंसर करूँगा, उसमें थोड़ा मुझे और इम्प्रूवमेंट करने का मौका मिलेगा, उसमें और ऑप्शंस ऐड करने का मौका मिलेगा, थोड़ा सा और बेटर तरीके से रिप्रेजेंट करने का मौका मिलेगा, तो मुझे अपने आप में इम्प्रूवमेंट करने का मौका मिलेगा। तो इसलिए ये फीडबैक लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये एक डेमो है, इस डेमो में आपको पार्टिसिपेट करना है। इसमें आपको देखो, अभी फ़िलहाल तो मैं कुछ गिव अनाउंसमेंट नहीं कर रहा, लेकिन अगर मेरा मन हुआ तो मैं कर भी सकता हूँ, तो शॉर्ट आउट दे सकता हूँ। चलो एक काम करते हैं, मैं बदले में शॉर्ट आउट दे दूंगा। जो जो बंदे का यहाँ पर मैं सही आंसर रहेगा, जो परफेक्ट आंसर देगा, सबसे सबसे ज़्यादा आंसर यहाँ पर मैं जो सही सही आंसर देगा या बहुत अच्छे से देगा, तो उसका मैं शॉर्ट आउट में नाम लूँगा, ठीक है। इतना तो कर ही सकता हूँ, इतना तुमको भी इंटरेस्ट आएगा, मेरे को भी इंटरेस्ट आएगा। तो जैसे कि हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पर मैं, तो पहला क्वेश्चन ये है, जी बी आर डोरमामू में किस चीज़ की सबसे ज़्यादा नीड होती है, आयरन मैन को नीड होती है। तो यहाँ पर मैं तुम्हें क्वेश्चन का आंसर देना है सिंपली। अगर वो ऑप्शन में अगर तुमको लगता है कि वो ऑप्शन में से तुम चूज़ कर सकते हो, ठीक है, और अदर वाला ऑप्शन दिया हुआ है चौथा ऑप्शन, तो चौथे वाले ऑप्शन में तुम जितनी ज़्यादा डिटेल लिख सकते हो अदर वाले कैटेगरी में, उतना बेटर है, उतना बेटर है। तुमको अगर डिटेल में लिखना है, हाँ आयरन मैन का स्किल नंबर फोर से यहाँ पर हीलिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम जाता है, हीलिंग कम है, आयरन मैन का हीलिंग का इशू जाता है वगैरह, ऐसा डिटेल लिखना है अदर सेक्शन में, तो डेफिनेटली लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा डिटेल में लिखूंगा तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आगे मैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है, आयरन मैन वर्सेस गौर करते हैं तो किस चीज़ की सबसे ज़्यादा नीड होती है आयरन मैन को, तो वो यहाँ पर मैं क्वेश्चन का आंसर देना। First DPS, healing option B, उसके बाद में ऑप्शन सी अटैक, अटैक को डॉज करने की सबसे ज़्यादा नीड पड़ती है, और ऑप्शन डी अदर। अदर वाले सेक्शन में तुम वहाँ पर मैं अच्छा खासा लंबा चौड़ा वहाँ पर मैं लिख सकते हो, जो भी तुम्हारा ओपिनियन है, तुम्हारा एक्सपीरियंस है, या तुम गेम प्ले करते हो तो उसमें जो भी तुमको प्रॉब्लम्स आ रही है उस प्रॉब्लम्स के बारे में डिटेल में लिख सकते हो। आगे third question, third question, Iron Man के हाई एटी के बाद भी जी स्पीड टाइप में जल्दी मर क्यों जाता है? जी बी आर की बात हो रही है यहाँ पर, आयरन मैन का हाई एटी के बाद भी स्पीड टाइप में जल्दी मर क्यों जाता है? यहाँ पर मैं जी बी आर लिखना भूल गया, तो चलो ठीक है, कोई बात नहीं, होता है थोड़ा बहुत, बाद में एडिट कर दूंगा। तो इसमें यहाँ पर मैं ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन में से जो भी तुमको सही लगता है वो ऑप्शन चूज़ कर सकते हो, और अदर कैटेगरी में लंबी सी डिटेल चौड़ी काफ़ी अच्छे डिटेल में लिख सकते हो। उसके बाद में चौथा क्वेश्चन, गेम में लाइक इशू है तो कहाँ है, नीचे कमेंट्स में बताना है। जो भी तुम्हारा इशू तुमको फेल होता है, जहाँ पर तुमको लगता है कि हाँ यहाँ पर मैं बग, ग्लिच और ग्राफिक काफ़ी ज़्यादा लैग करते हैं, काफ़ी ज़्यादा हाई ग्राफिक वहाँ पर मैं होते, तो वहाँ पर मैं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। G B R, world boss legend, every stage की गेम में प्रॉब्लम है वो भी बता सकते हो।
पांचवा और आखिरी क्वेश्चन, जीबीआर क्लियर कर, करते समय कितने टाइम लगता है तुमको आयरन मैन के साथ में, और कितना टाइम तुम्हें लगा है या तुम्हारे टीम मेंबर को लगा है, वो सबकी अच्छी खासी डिटेल यहाँ पर मैं तुम्हें देनी है। जैसे एग्जांपल अगर तुम सोलो क्लियर करते हो तो नाइन मिनट्स लगते हैं, एट मिनट लगते हैं, या पाँच से छः मिनट लगते हैं, या तीन मेंबर को साथ में लेके जाते हो तो चार से पाँच मिनट लगते हैं। कितना टाइम लगता है, जो भी तुम्हारा ओपिनियन होगा, जो भी तुम्हारा गेम प्ले का फीडबैक होगा, जो भी तुम्हारा एक्सपीरियंस या तुम्हारा नॉलेज है, वो यहाँ पर मैं तुम अदर डी वाला ऑप्शन चूज़ करके, मतलब जो भी है नीचे कमेंट सेक्शन में डी करके ऐसे लिख के लंबा चौड़ा जो भी तुम्हारा पैराग्राफ है वो तुम लिख सकते हो। उससे मुझे हेल्प होगी, आपका एक्सपीरियंस, नॉलेज और जो फीडबैक है वो मुझे मिलेगा। तो नेक्स्ट टाइम कोई भी गिव या कुछ भी मैं बनाता हूँ तो मुझे उसमें और इम्प्रूवमेंट करने में हेल्प होगी, ठीक है। तो जाओ जाके कमेंट्स करो, अपना ओपिनियन दो, अपना नॉलेज और एक्सपीरियंस जो भी तुमने गेम प्ले किया है आयरन मैन के साथ में, G B R, world boss legend, जेंगरे, गौर, जो भी है, वो सबका मेरे को फीडबैक नीचे देना, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन के आंसर के वाइज, मतलब जैसा क्वेश्चन है जैसा आंसर है वैसा दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।